Hi friend, this is Asim from Campus Law Center, Faculty of Law, University of Delhi. Today I would like to discuss landmark case of company law which is mentioned in our case mat. Case का नाम है Re City Equitable Fire Insurance Company. ये 1925 का केस है और ये जो केस है वो मुख्य रूप से कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर पे बेस्ड है। कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स पर मैंने अलग से वीडियो बना रखा है जिसे आप मेरे ही चैनल के Company Law के प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो आप उस वीडियो को देख लें ताकि आपको इस केस को समझने में हेल्प मिल सके। तो चलिए अब इस केस के फैक्ट, इशू और जजमेंट पे आते हैं। इस केस का फैक्ट यह है कि इस केस में एक इंश्योरेंस कंपनी का जो डायरेक्टर होता है वो कंपनी का सारा अफेयर और इंटायर मैनेजमेंट जो है वो कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर के हाथों में छोड़ देता है। और उसके बाद होता क्या है कि कंपनी का जो मैनेजिंग डायरेक्टर होता है वो फ्रॉड कर लेता है और कंपनी के एसेट को डिसअपेयर कर लेता है, यानी कि कंपनी का जो एसेट है वो उसमें से भी घपलाबाजी कर लेता है। तो कंपनी का जो मैनेजिंग डायरेक्टर होता है, लेट सपोज उसका नाम बी है, तो कंपनी का जो मैनेजिंग डायरेक्टर बी होता है उसको फ्रॉड के लिए कोर्ट कन्विक्ट कर देती है। तो इस केस का इशू ये है कि फ्रॉड तो किया कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर ने, लेकिन डायरेक्टर के नेग्लिजेंस की वजह से उसने फ्रॉड किया। तो क्या डायरेक्टर को फ्रॉड या फिर मिस अप्रोप्रिएशन के लिए कन्विक्ट किया जा सकता है या फिर कन्विक्ट नहीं किया जा सकता है? जब मामला कोर्ट में जाता है तो कोर्ट कहती है a director of the company must act honestly and he must also exercise some degree of skills and diligence. यानी कि किसी भी कंपनी का जो डायरेक्टर है उसको ऑनेस्टली एक्ट करना चाहिए और उसके पास डिग्री ऑफ स्किल होना चाहिए और डिलीजेंस होना चाहिए। कोर्ट आगे कहती है कि directors are guilty of negligence in not detecting the fraud, यानी कि प्रेजेंट केस में जो डायरेक्टर्स हैं वो नेग्लिजेंस के दोषी हैं क्योंकि उन्होंने फ्रॉड को डिटेक्ट नहीं कर पाया। लेकिन there was an exemption clause in article of association according to which the director are liable only for gross negligence, यानी कि लेकिन कंपनी के आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में एक एग्जेम्पशन क्लॉज है जिसमें कहा गया है कि कंपनी के डायरेक्टर को ग्रॉस नेग्लिजेंस के लिए ही लायबल माना जा सकता है। इसलिए प्रेजेंट केस में अगर देखा जाए तो कंपनी का जो डायरेक्टर है उसको कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर के फ्रॉड के लिए कन्विक्ट नहीं किया जा सकता है। तो इस केस के फैक्ट, इशू और जजमेंट यही है। I hope कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपको इस केस का पीडीएफ चाहिए तो कमेंट बॉक्स में WhatsApp नंबर दिया गया है, आप मैसेज करके पीडीएफ ले सकते हैं। Thank you so much.